टीचर ने पप्पू से पूछा, हिमालय पर्वत कहाँ पर है? पप्पू बोला, पता नहीं सर। टीचर बोले, बेंच पर खड़े हो जाओ। पप्पू बोला, सर, अभी भी नहीं दिखा। पप्पू बिग बॉस देख रहा था, तभी सुबह उठकर सब नाचने लग गए। पप्पू बोला, पता नहीं सुबह उठकर ये सब लोग कैसे नाच लेते हैं। मुझे तो सुबह उठने के आधे घंटे तक होश ही नहीं रहता कि मैं कौन हूँ और आज मुझे क्या करना है। एक आशिक ने क्या खूब कहा, बहुत खूबसूरत हो तुम, खुद को दुनिया की बुरी नज़रों से बचाया करो। सिर्फ आँखों में काजल ही काफ़ी नहीं, गले में नींबू मिर्ची और चप्पल भी लटकाया करो। आजकल की सच्चाई, एक बार खोया हुआ प्यार आपको वापस मिल सकता है, लेकिन गाड़ी पोंछने का कपड़ा अगर खो जाए तो फिर कभी वापस नहीं मिलता। सोनू बोला मोनू से, यार एक विवाह का निमंत्रण पत्र आया है, समझ ही नहीं आ रहा कि बुलाया है या मना किया है। उसमें लिखा है, आपकी उपस्थिति ही उपहार है, कृपया उपहार न लाएं। एक आदमी अस्पताल में अपनी आखिरी साँसें गिन रहा था। एक नर्स और उसके परिवार वाले उसके बिस्तर के पास खड़े थे। आदमी अपने बड़े बेटे से बोला, बेटा तू मेरे मिलेनियम सिटी वाले पंद्रह बंगले ले ले। बेटी से बोला, बेटी तू सोनीपत सेक्टर के चौदह बंगले ले ले। छोटे बेटे से बोला, तू सबसे छोटा है और मुझे सबसे ज़्यादा प्यारा भी है, इसलिए तुझे मैं ग्रीन पार्क की बीस दुकानें देता हूँ। आखिर में आदमी अपनी पत्नी से बोला, मेरे बाद तुम्हें पैसों के लिए किसी का मुंह ना ताकना पड़े, इसलिए डीएलएफ वाले बारह फ्लैट तुम अपने पास रख लो। पास में खड़ी नर्स यह सब सुनकर आदमी की पत्नी से बोली, आप बहुत भाग्यशाली हैं कि आपको इतने अमीर पति मिले जो इतनी सारी जायदाद देकर जा रहे हैं। आदमी की पत्नी बोली, कौन अमीर, कैसी जायदाद? अरे ये पेपर वाले हैं, हम सबको सुबह सुबह पेपर डालने की जिम्मेदारियां बांट रहे हैं। नर्स आज तक कोमा में है।